पहले क्वेश्चन से यहां पर स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपसे यहां पर क्या पूछा गया है यार इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से, A cylindrical condition of length L and uniform area of cross section A has resistance R. The area of cross section of the another conductor of same material and same resistance but of the length 2L is. देखो बच्चों यार, यहां पर एक कंडक्टिंग वायर है जिसकी लेंथ आपको L गिवन है, रेजिस्टेंस उसका R गिवन है और यार उसका एरिया भी आपको यहां पर A गिवन है। ठीक, the area of cross section of another conductor, दूसरे कंडक्टर का हमें एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन निकालना है और उसकी लेंथ को अब हमने क्या कर दिया है, 2L कर दिया है और रेजिस्टेंस उसका सेम है। तो यार किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे, क्या हमारी अप्रोच होगी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो यार बच्चों जब मैंने आपको इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ाया था तो उस, उस टाइम मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखवाया था, कौन सा, R equals to rho L upon A. Clear है ना? और रो क्या होता है, रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी ईच, जो अगर सेम मेटल है, सेम मेटल है तो रेजिस्टिविटी सभी की सेम होती है, उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता कि भाई उसकी लेंथ ज्यादा हो गई है, एरिया कम हो गया, उससे कोई रेजिस्टिविटी पर इफेक्ट नहीं पड़ता है। अगर मेटल सेम है, मटेरियल सेम है तो भाई रेजिस्टिविटी हमेशा सेम रहने वाली है। तो चलिए यार कैसे करते हैं समझना। वी आर गिवन, क्या क्या हमें यहां पर गिवन है वो हम यहां पर लिख लेंगे। हमें लेंथ यहां पर गिवन है, वी आर गिवन, लेंथ हमें यहां पर गिवन है, तो एल गिवन है, आर गिवन है और एरिया गिवन है, ये तीनों गिवन है और ये तीनों एल आर ए ही है। वी नो, क्या जानते हैं हम यहां पर, we know, we know that R equal to क्या होता है, रो एल अपॉन ए, ये होता है। यहां से मैं क्या करूंगा, रो इक्वल टू क्या कर दूंगा, rho equal to, rho equal to R A upon L हो जाएगा बच्चों, और ये मैंने इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दिया है। रो सेम मेटल के लिए सेम ही रहने वाला है, इसलिए मैंने यहां पर रो निकाला है। रो इक्वल टू क्या आ गया है, R A upon L. Now second condition पर चलते हैं। सेकंड कंडीशन क्या है आपके यहां पर, अब भाई आपका जो मेटल है सेम, सेम मेटल है, रेजिस्टेंस उसका सेम है, तो रेजिस्टेंस सेम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, रेजिस्टेंस तो उसका सेम रह गया है। एरिया आपसे पूछा गया है तो एरिया जो है आपसे पूछा गया है यहाँ पर, और यार रेजिस्टेंस सेम है, लेंथ आपकी अब कितनी हो गई है, ये लेंथ आपकी टू एल हो गई है। ठीक, तो यहां से रो निकालेंगे तो रो कितना हो जाएगा, आर पहले वाला ही है, एरिया हमें फाइंड आउट करना है तो ए डैश मैंने लिख दिया है यहां पर, और यार ये जो है आपका ये टू एल हो जाएगा।
यहाँ पर दोनों का ये जो रो है और ये रो है, ये दोनों इक्वल ही रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको बता ही दिया है किसी एक सेम मेटल है तो उसके लिए रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगी। तो इक्वेशन नंबर सेकंड और इक्वेशन नंबर फर्स्ट को मैं इक्वल कर दूँगा दोनों को। तो दोनों को इक्वल करने पर, यहाँ पर दोनों को इक्वल करने पर क्या होगा आपका R A upon L equal to R A dash upon two L हो जाएगा। क्लियर? अब यहाँ से क्या करूँगा यार बच्चों, एल से एल तो कैंसिल आउट हो गया है, आर से आर कैंसिल आउट हो गया है, तो ए डैश इक्वल टू क्या आ जाएगा, ए डैश इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा टू ए आ जाएगा निकल के। ए डैश इक्वल टू कितना निकल के आया, टू ए। यानी कि अगर आपकी लेंथ को डबल कर दिया जाए तो एरिया आपका क्या हो जाएगा, एरिया आपका टू ए हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है बताइए, ए बी सी डी में से कौन सा आंसर जो है आपके यहाँ पर करेक्ट होगा? तो बच्चों यार सी वाला जो आंसर है यहाँ पर एकदम करेक्ट आंसर है, सी में आपके यहाँ पर टू ए आ रहा है। क्लियर, समझ में आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, चाहे तो सॉल्यूशन भी देख सकते हैं आप यहाँ पर। सॉल्यूशन में भी आपके कितना आ रहा है, ए इक्वल्स टू टू ए आ रहा है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। यहाँ पर क्या पूछा गया है आपसे, when a 4 volt battery is connected across an unknown resistor, there is a current of 100 milliampere in the circuit. The value of the resistance of the resistor is. यहाँ पर एक जो सर्किट है, इस सर्किट को 4 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट किया गया है। करंट इसमें कितना फ्लो हो रहा है, 400 मिली एम्पियर का करंट इसमें फ्लो हो रहा है। क्लियर? तो यहाँ से आपसे पूछा क्या गया है कि रेजिस्टेंस का रजिस्टर जो है उसका रेजिस्टेंस कितना है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। चलिए फोर ऑप्शन आपको दिए हुए हैं ए बी सी डी, अब इसमें से कौन सा करेक्ट है निकाल के देखते हैं। यहाँ पर देखो इधर, ये आपका रजिस्टर है बच्चों यार, ठीक, फोर वोल्ट की बैटरी से इसे कनेक्ट किया गया है। वी आर गिवन, क्या क्या हमें यहाँ पर गिवन है वो पहले हम लिख लेंगे। We are given, we are given क्या क्या गिवन है यहाँ पर हमें, हमें यहाँ पर गिवन है वोल्टेज गिवन है। वोल्टेज कितना है, वोल्टेज कितना है 4 वोल्ट, है ना। और करंट आपको यहाँ पर गिवन है I इक्वल्स टू कितना है ये 100 मिली एम्पियर। 100 मिली एम्पियर को वही मैं मिली को 10 raise to the power minus three से मल्टीप्लाई कर दूँगा तो मिली हट जाएगा, यानी कि यहाँ पर क्या लिख दूँगा मैं 100 multiply by 10 raise to the power minus three ampere हो जाएगा ये। क्लियर? और यहाँ पर और क्या दिया हुआ है, बस यही दिया हुआ है। फाइंड आउट क्या करना है हमें, यहाँ पर फाइंड आउट करना है रेजिस्टेंस। और यार we know about, we know by the Ohm's law, Ohm's law से हम क्या जानते हैं, V is directly proportional to the I और V equal to I R, ये फॉर्मूला होता है, और वहाँ से हम डायरेक्टली फाइंड आउट कर सकते हैं रेजिस्टेंस को। तो रेजिस्टेंस किस तरीके से फाइंड आउट होगा, V equal to I R, और यार यहाँ से क्या आने वाला है बच्चों यार, R equal to V upon I, और दोनों वैल्यूज हमारे पास यहाँ है, है ना। V की वैल्यू भी हमारे पास यहाँ है, 4 वोल्ट है, I की वैल्यू भी हमारे पास यहाँ है, 100 मल्टीप्लाई बाय 10 to the power minus 3, और now we can get the resistance value of the resistance, how much it, it will be, कितनी होगी, देखो यहाँ से निकालते हैं, R equal to V upon I and R equal to V, how much it is, कितना है ये, आ, 4 वोल्ट। सो यहाँ से 4 upon 100 multiply by 10 to the power minus 3, so यहाँ से क्या जाएगा, R equal to 4000 हो जाएगा बच्चों, है ना। ये 10 to the power minus 3 जाएगा ऊपर तो प्लस में हो जाएगा, और ये 1000 ही तो है तो 4000 हो गया है अपॉन 100, 2 0 से 2 0 कैंसिल आउट हो जाएगी, 40 आएगा। तो R जो है आपका रेजिस्टेंस की, रेजिस्टर की रेजिस्टेंस वैल्यू जो है वो कितनी आई है, 4 ओम, 40 ओम, सॉरी कितना आया, 40 ओम यहाँ पर निकल के आया। तो आंसर क्या हुआ बच्चों यार, 40 ओम। और ये कौन से ऑप्शन में है आपके, यहाँ पर बी वाले ऑप्शन में है, तो बी वाला ऑप्शन आपके यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हुआ है। क्लियर, समझ में आया होगा बच्चों यार ये भी तुम्हें, चाहे तो आप इसका सॉल्यूशन भी देख सकते हैं, ये सॉल्यूशन भी गिवन है आपको यहाँ पर। चलिए यार नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number 3, what is the minimum resistance which can be made using 5 resistors each of 1 upon 5 ohm. Each of 1 upon 5 ohm का है, सारे रेजिस्टर्स की वैल्यू जो है आपके one point five, one upon five ohm है। तो यार इससे मिनिमम रेजिस्टेंस किस तरीके से हम इसे अरेंज करें कि आपको यहां पर मिनिमम रेजिस्टेंस मिले। क्लियर, समझ में आ गया होगा इतना। तो मैंने आपको जब इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ाया था बच्चों, तो उस, उस टाइम मैंने आपको बताया था कि अगर आपको मैक्सिमम रेजिस्टेंस लेना है तो आपको सारे जो रेजिस्टर्स हैं उसको सीरीज में कनेक्ट करना है, और अगर आपको मिनिमम रेजिस्टेंस लेना है तो यार सारे जो जितने भी रेजिस्टर्स हैं उनको पैरेलली कनेक्ट करना है। अगर पैरेलल कनेक्ट करोगे तो मिनिमम रेजिस्टेंस मिलेगा, और अगर सीरीज में कनेक्ट करोगे तो आपको हायर यानी कि मैक्सिमम रेजिस्टेंस मिलेगा। तो यहां पर हमें मिनिमम रेजिस्टेंस चाहिए, मिनिमम रेजिस्टेंस चाहिए तो यार सभी को हम क्या करेंगे, पैरेलली कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो सभी को रेजिस्टेंस को मैं पैरेलली कनेक्ट कर देता हूं, ये देखो इधर। और कितने रजिस्टर हैं हमारे पास यहाँ पर, 5 रजिस्टर्स है। क्लियर, और सभी की वैल्यू कितनी है, सभी की वैल्यू है 1/5, 1/5, 1/5, 1/5, 1/5। ये सभी को मैंने पैरेलली कनेक्ट कर दिया। एंड you know that कि यार पैरेलल जो <coughs> पैरेलल जो कनेक्शन होता है उसका इक्विवेलेंट निकालने के लिए, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है, 1 upon R equivalent equal to 1 upon R one plus 1 upon R two plus 1 upon R three plus 1 upon R four plus 1 upon R five. This is the formula to find out the R equivalent in the parallel connection. Understood? Now here 1 upon R equivalent equal to how much the value of R1? 1 upon 5. Understood? So here 1 upon 1 upon 5 plus 1 upon 1 upon 5 plus 1 upon 1 upon 5 plus 1 upon 1 upon 5. ये सारे के सारे जो 5 हैं ये कहाँ चले जाएंगे? ऊपर चले जाएंगे। तो यहां से 1 अपॉन आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा आपका यार? 1 अपॉन आर इक्विवेलेंट हो जाएगा आपका 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5. <coughs> How much time? 10, uh, 5 times. तो ये कितना हो गया 1 अपॉन आर इक्विवेलेंट आपका? 1 अपॉन आर इक्विवेलेंट हो गया है आपका 25 ओम। क्लियर है? तो बच्चों यार ये तो है आपका 1 अपॉन आर इक्विवेलेंट। हमें फाइंड आउट क्या करना है? आर इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना है, ना कि 1 upon R equivalent find out करना है। तो यहां से 1 अपॉन आर इक्विवेलेंट आपके कितना निकल के आया है? 25। और यार यहां से क्या हो जाएगा आपका आर इक्विवेलेंट हो जाएगा आपका 1 अपॉन टू फाइव, ट्वेंटी फाइव ओम। और यही आपका आंसर है। मिनिमम जो रेजिस्टेंस होगा जब हम 1 अपॉन फाइव ओम की वैल्यू के रेजिस्टेंस को पैरेलली कनेक्ट करेंगे तो कितना आएगा? 1 अपॉन ट्वेंटी फाइव ओम। तो आंसर कौन सा हुआ? 1 अपॉन ट्वेंटी फाइव ओम। <coughs> बी वाला आपका यहां पर करेक्ट आंसर है। Now you can see the solution also, solution is also given here. ठीक है, सॉल्यूशन भी आप देख सकते हैं। Now move to the next question. Question number कौन सा है? 4। और यार यहां आपसे क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 4 में? If the current I through a resistor is increased, if the current through a resistor is increased by 100%, 100% increase कर दिया जाता है, यानी कि अगर आई था तो भाई टू आई कर देंगे, समझ रहे हो ना। करंट कितना है आपका आई, अब 100% इंक्रीज कर दिया, यानी कि अब वो कितना हो गया है टू आई हो, टू आई हो गया है। Assume that temperature remains unchanged, temperature आपका यहां पर अनचेंज्ड है। The increase in power dissipated will be, power में कितना डेसिपिटेट, यानी कि पावर ऑब्वियस ही बात है कि यार जो पावर पहले थी अब पावर जो है डेसिपिटेट, जो हीट डेसिपिटेट हो रही है वो अब ज्यादा होगी यहां पर, है ना, क्योंकि इंक्रीज कर दिया है हमने किसको, टेम्परेचर को यहां पर इंक्रीज कर दिया है, ये सॉरी, करंट को इंक्रीज कर दिया है, टेम्परेचर तो यहां पर सेम है। तो इसकी आंसर क्या होने वाला है? 100%, 200%, 400% एंड 300%। कितनी, कितना परसेंट यहां पर आपका पावर जो है वो इंक्रीज हो जाएगी पहले से। तो चलो हमारी क्या अप्रोच होने वाली है इस क्वेश्चन को करने की, समझना बच्चों यार। देखो अभी आपकी पावर का हमें फॉर्मूला याद है, we know, we know that power is, that power power is क्या होगी power? P equals to V I, P equals to sorry क्या है आपका यहां पर रेजिस्टेंस है ना, रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो आई स्क्वायर आर आएगा, आई स्क्वायर आर आएगा, P equals to I square R आएगा। क्यों? क्योंकि यार यहां पर चाहे तो P equals to V I भी लिखा जा सकता है, बट यार V की यहां पर किसी भी तरीके की बात हुई नहीं है, वोल्टेज की किसी भी तरीके की बात हुई नहीं है, तो यहां पर मैंने VI नहीं लिखा है, P equals to I square R लिखा है। क्योंकि आप कह सकते हैं इस बात को कि सर आप P equals to V I भी लिख देते हैं, है ना, तो P equals to V I लिख तो देता, पर यहां पर V कहां है, है ही नहीं। यहां पर सिर्फ दो की बात हुई है, रेजिस्टेंस की और I की, करंट की बात हुई है, तो P equals to I R हो गया है। अभी जो है करंट वो ये था, अभी पावर डेसिपेटेड ये हो रही है। अब यार ये 100% इंक्रीज हो गया, now after, after 100% increase है ना, 100% इंक्रीज, इंक्रीज ऑफ करंट, ऑफ करंट, तो ये कितना हो जाएगा आफ्टर 100% इंक्रीज ऑफ करंट, तो कितना हो गया ये, ये कितना हो गया है आपका I इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा। क्लियर है? रेजिस्टेंस आपका सेम ही रहने वाला है, रेजिस्टेंस आपका रेजिस्टेंस आर ही रहने वाला है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, पी डैश जो है आपका, पी डैश कितना हो जाएगा, टू आई स्क्वायर आर हो जाएगा। यहां से क्या आ जाएगा, P dash equals to four I square R हो जाएगा। ये है four I square R. Now यहां से क्या होगा बच्चों यार, ये अब, अब पावर इतनी हो गई है फोर आई स्क्वायर आर, और पहले पावर कितनी थी, आई स्क्वायर आर। कितना चेंजेस आया, change in power, change, change in power, in power dissipate, change in power dissipate में कितना अंतर आया, पी डेल पी लिख देता हूं मैं इसे, पी डैश माइनस पी, और ये कितना हो गया है आपका बच्चों यार, four I square R minus I square, और यार ये कितना आ जाएगा आपका थ्री आई स्क्वायर आर। अब पावर जो है इतनी इंक्रीज हो गई है, इतनी इंक्रीज हो गई है कितनी, थ्री आई स्क्वायर आर, क्योंकि पहले जो पावर थी वो कितनी थी, आई स्क्वायर आर, और अब जो पावर डेसिपेट हो रही है वो कितनी हो रही है, फोर आई स्क्वायर आर। तो चेंज कितना हुआ है, चेंज हुआ है थ्री आई स्क्वायर आर का, थ्री आई स्क्वायर आर का इतना चेंजेस हुआ है। नाउ अब समझना है यहाँ पर बच्चों हमें क्या फाइंड आउट करना है, परसेंटेज फाइंड आउट करना है। परसेंटेज क्योंकि हमसे क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो परसेंटेज में पूछा गया है, परसेंटेज में पूछा है ये, तो हमें यहाँ पर परसेंटेज में निकालना है। तो यार <coughs> डेल पी कितना आने वाला है आपका, del P, P dash minus P upon जो पहले वाला पी था मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड हो जाएगा। तो ये तो कितना हो गया आपका थ्री आई स्क्वायर आर हो जाएगा, और जो पहले वाला था उसी से तो कंपैरिजन करते हैं, तो पहले वाला कितना है आई स्क्वायर आर और मल्टीप्लाई बाय 100। सो यहाँ से आई स्क्वायर आर से आई स्क्वायर आर तो कैंसिल हो गया है और आपका कितना डेसिपिटेट होगी हीट 300% ज्यादा हो गई है, 300% ज्यादा। यह आंसर होगा आपका बच्चों यार। Now you can see that 3 is your correct answer, 300% power dissipate होगी ज्यादा आपके। क्लियर है? So now you can see the solution also. Solution भी चाहे तो आप यहां पर देख सकते हैं कितनी हो रही है, 300% एनर्जी या पावर ज्यादा डेसिपिटेट हो रही है। क्लियर? चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर केस स्टडी वाला क्वेश्चन है। Read the passage and answer the questions given below. Three registers, तीन रजिस्टर्स है, 5 ohm, 10 ohm and 15 ohm are connected in a series and the combination is connected, connected to the battery of 30 volt, 30 volt. Ammeter and voltmeter are connected in circuit. देखो यहां पर ये सर्किट है आपका, अमीटर और वोल्टमीटर यहां पर आपके कनेक्टेड हैं, थ्री रजिस्टर्स हैं, 5 ओम, 10 ओम और 15 ओम का। इन्हें 30 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट किया गया है और यार यहां पर आपके सर्किट में अमीटर और वोल्टमीटर भी कनेक्टेड है। तो अब क्वेश्चन आपसे यहां पर क्या पूछा गया है, question number 5, which of the following is the correct circuit diagram to connect all the devices in a proper, proper order, है ना, प्रॉपर करेक्ट ऑर्डर। कौन सा बिल्कुल सही है यहां पर कि किस तरीके से कनेक्ट करें कि यहां पर ये वाला, तो इसमें तो बच्चों देखो यार पहला ए जो है, ए वाले में तो आपके अमीटर है ही नहीं, है ना, अमीटर है ही नहीं, क्योंकि हमारे पास तो दोनों चीजें हैं, अमीटर भी कनेक्टेड है और वोल्टमीटर भी कनेक्टेड है, तो वोल्टमीटर और अमीटर कनेक्टेड है, तो यार ये वाला तो ऑप्शन आपके गलत हो गया है। दूसरा बी ऑप्शन पे आते हैं, तो बी ऑप्शन में आपके यहाँ पर वोल्ट मीटर को किस तरीके से कनेक्ट किया गया है, सीरीज में। और बच्चों जब मैंने आपको पढ़ाया था तो वोल्ट मीटर कभी भी आपके सर्किट में सीरीज में कनेक्ट नहीं होता है, अमीटर आपके सीरीज में कनेक्ट होता है और वोल्ट मीटर आपके पैरेलली कनेक्ट होता है। तो यार ये भी गलत हो गया बी वाला। डी की बात करते हैं तो डी में भाई आपके अमीटर है ही नहीं, तो ये तो गलत हो गया है। सी की बात करें तो सी की बात बिल्कुल सही है, यहां पर अमीटर वोल्ट मीटर जो है आपके किसमें कनेक्टेड है, वोल्ट मीटर आपके यहां पर कनेक्टेड है पैरेलली। कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे कि यार सर इस तरीके से तो हमने कभी कनेक्शन को देखा नहीं है, है ना, तो बच्चों यार ये गलत नहीं है वैसे, ये देखो इधर, चाहे इसे इस तरीके से कनेक्ट करो, इस तरीके से कनेक्ट करो, है ना, इस तरीके से कनेक्ट करो, या फिर इससे ऊपर ले लो, इससे ऊपर ले लो इस तरीके से, सॉरी नाउ चाहे आप इस तरीके से वोल्टमीटर को कनेक्ट कर सकते हैं या चाहे तो आप इस तरीके से भी वोल्टमीटर को कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपका पैरेलल वाला ही कनेक्शन है, है ना, ये पैरेलल वाला ही कनेक्शन है। अमीटर आपके किसमें है, अमीटर आपके यहाँ पर सीरीज में ही है, तो आंसर सी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसी की केस स्टडी का नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखो आंसर भी देख सकते हैं आप। केस स्टडी का नया क्वेश्चन, 6 नंबर का क्वेश्चन है बच्चों यार, how much is the total resistance in the above circuit diagram, कितना टोटल रेजिस्टेंस होगा उस अबव सर्किट डायग्राम का।
तो यार यहाँ पर आपका 5 ओम, 10 ओम और 15 ओम जो करंट है, जो रजिस्टर्स हैं, उन्हें सभी को सीरीज में कनेक्ट किया गया है। और सीरीज में अगर यहाँ पर कनेक्ट किया है तो बच्चों यार सीरीज के लिए हमें पता है कि सिंपली अल्जेब्रिकली ऐड हो जाते हैं। आप जानते हैं आर इक्विवेलेंट अगर आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है और तीनों आपके सीरीज में कनेक्टेड है तो R1 plus R2 plus R3 होता है। और यहाँ पर R1 plus R2 plus R3 कितना है, 5 प्लस 10 प्लस 15 है। और यार यहाँ से कितना आने वाला है आपका 30 ओम आपका रेजिस्टेंस होगा टोटल। सो ए आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा 30 ओम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा ये देख लो आप, सॉल्यूशन देख लो। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 क्या है, two students perform experiment, perform an experiment on two given resistors R1 and R2। दो स्टूडेंट है, कोई कोई एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हैं, रेजिस्टेंस उसके R1 और R2 है, and plot the following VI graph. If R1 is greater than R2, which of the diagram correctly represent the situation of the plotted curves? है ना, which of the diagram, इनमें से A B C D में से कौन सा ग्राफ है जो कि बिल्कुल करेक्ट डायग्राम को शो कर रहा है। यहां पर आपके क्या है, दो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंसेस हैं, R1 और R2। R1 is greater than R2, यहां पर रेजिस्टेंस की वैल्यू R1 की ज्यादा है R2 से, ये हमें गिवन है। तो यार इनमें से कौन सा ग्राफ हमें यहां पर बिल्कुल सही दिख रहा है, समझना बच्चों यार। मैं एक लाइन प्लॉट करता हूं, ये है ना, ये इस तरीके से एक लाइन प्लॉट करता हूं यार। इधर जैस ये वोल्टेज मैंने यहां पर सेम कर दिया है, यहां वोल्टेज सेम कर दिया है मैंने वोल्टेज, क्योंकि क्या होगा कि अगर किसी भी सर्किट की बात कर रहे हैं हम, तो सर्किट में वोल्टेज को कांस्टेंट फिक्स किया जा सकता है। वो जिस वोल्टेज में मान लो कि 30 वोल्ट की कोई बैटरी है, अब 30 वोल्ट की बैटरी है तो R1 अगर रेजिस्टेंस है, कोई भी R1 रेजिस्टेंस है तो उसमें अलग करंट जाएगा और R2 रेजिस्टेंस में अलग करंट जाएगा, क्योंकि दोनों के रेजिस्टेंस की वैल्यूज अलग है और रेजिस्टेंस की वैल्यूज के अकॉर्डिंग करंट का फ्लो होता है, ना कि बैटरी की वजह से। तो बैटरी तो हमने यहां पर फिक्स कर दी कि बैटरी मान लीजिए 30 वोल्ट की बैटरी है और अब करंट जो है आपका करंट बिल्कुल अलग-अलग जाने वाला है। समझना यहां पर देखो, we know by the Ohm's law that Ohm says V is directly proportional to the I, and when we <coughs> remove the proportionality constant then IR, ये है आपका प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आने के बाद यह आया। तो यहां से R जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है I के, क्लियर है। R जो है आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है I के। अगर करंट की वैल्यू बढ़ती है तो इस कंडीशन में R की वैल्यू कम होती है, समझ रहे हो ना। I की वैल्यू यानी कि करंट की वैल्यू इंक्रीज होती है तो R की वैल्यू जो है वो डिक्रीज होगी, because it is inversely proportional to the I, inversely proportional to the R, दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना। यहां पर क्या किया मैंने, यहां पर V को मैं कांस्टेंट कर दिया है, V को कांस्टेंट कर दिया है और यहां पर दोनों को मैंने प्लॉट किया है। तो कर यहां पर I यहां आ रहा है, यहां आ रहा है। देखो सेम वोल्टेज के लिए R2 में करंट की वैल्यू जो है वो कम है और R1 में करंट की वैल्यू जो है क्या है, ज्यादा है। R1 में अगर करंट की वैल्यू ज्यादा है, इसका मतलब क्या हो रहा है इसमें, इसका मतलब क्या है कि R1 आपका जो है वो कम होना चाहिए और R2 आपका ज्यादा होना चाहिए। यही तो होगा भाई, करंट जो है वो कब कम जाएगा, जब आपका करंट की वैल्यू यहां पर देखो, करंट जिसका ज्यादा उसकी R1 कम, तो इस कंडीशन में देखें तो इस कंडीशन में क्या हो रहा है, R1 is less than R2, जबकि हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, R1 is greater than R2, तो ये वाला तो गलत हो ही गया है। चलिए इसकी बात करते हैं, इन दोनों को छोड़ो अभी, क्योंकि यहां बात ओमिक मेटल की हो रही है, ना कि नॉन ओमिक मेटल की हो रही है। ओमिक मेटल में हमेशा जो कर्व, जो ग्राफ बनने वाला है, स्ट्रेट लाइन हमेशा मिलने वाली है हमें ओमिक मेटल्स में, जो कि ओम के लो को फॉलो करेंगे, है ना। तो वहां पर हमें मिलने क्या वाला है, एक स्ट्रेट लाइन मिलने वाली है, ना कि कोई पैराबोलिक कर्व मिलने वाला है, ना कोई और दूसरे के तरह का कर्व मिलने वाला है। तो इन दोनों को छोड़ ही दो अभी यार, बी और सी को तो छोड़ ही दो, बी और डी को तो छोड़ दो, बात सिर्फ ए और सी में हो रही है। ये वाला गलत हो गया है, यहां से फिर से मैं एक बार और ड्रॉ करके देख लेता हूं, है ना। सो यहां से मैंने एक और ड्रॉ किया है, और यार ड्रॉ करने पर मैंने क्या देखा कि ये यहां पर एक, यहां पर देखो इनवर्सली प्रोपोर्शनल करंट किसमें ज्यादा है, R2 में ज्यादा है, तो R2 की रेजिस्टेंस की वैल्यू जो है वो कम होगी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। करंट यहां पर अगर R2 में ज्यादा है तो भाई R2 की रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी, R1 की रेजिस्टेंस की वैल्यू ज्यादा होगी, सो R1 is greater than R2 होगा। और यार यही तो करेक्ट है, यही तो क्वेश्चन में दिया हुआ है, है ना, यही तो क्वेश्चन में बोला हुआ है कि R1 is greater than R2, और R1 is greater than R2 है तो भैया यहां पर आपके R1 is greater than R2, और इस वाले में सी वाले में बिल्कुल करेक्ट हो रहा है। So which option is correct, C one, C, C जो है आपका यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्लियर? चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन ये चाहे तो आप सॉल्यूशन भी देख लें, सॉल्यूशन भी गिवन है आपको। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 8, और यहां पर क्या पूछा गया है बच्चों यार, which of the following is connected in the series circuit. कौन सा इस, क्या जो है इसमें सीरीज सर्किट, सीरीज सर्किट में, sorry, connected in series, in circuit, circuit में सीरीज में किसे कनेक्ट करते हैं, अमीटर को कर-, करते हैं, वोल्ट मीटर को करते हैं, या दोनों को करते हैं, या नन ऑफ दीज, किसी को नहीं करते हैं, है ना। तो आपको मैं बता दूं यार वापस से फिर से कि वोल्ट मीटर हमेशा आपके पैरेलली कनेक्ट होता है और अमीटर हमेशा आपके किस में कनेक्ट होता है, सीरीज में कनेक्ट होता है। सीरीज में क्यों करते हैं, क्या रीजन है, इसको कनेक्ट करने का सीरीज में? तो यार बच्चों समझना यहाँ पर कि मैंने कोई ये सर्किट बनाया यार, है ना, और यहाँ पर मैंने क्या लगा दिया, रेजिस्टेंस लगा दिया है, ये आपके बैटरी है, है ना। और यार यहाँ पर जब मैं अमीटर को कनेक्ट करूँगा, अमीटर को कनेक्ट करूँगा तो अमीटर हमेशा मैं सीरीज में ही कनेक्ट करने वाला हूँ और वोल्ट मीटर को हमेशा मैं पैरेलल ही कनेक्ट करने वाला हूँ। तो यार ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे क्या चाहिए, मुझे क्या चाहिए कि यार अमीटर से जो जितना भी करंट है ना वो अमीटर से पास होना चाहिए। अमीटर से पास होगा तभी जाकर मुझे रीडिंग मिलेगी, अदरवाइज मुझे रीडिंग ही नहीं मिलेगी। कि मान लीजिए 5 एम्पियर का करंट इसमें फ्लो हो रहा है तो 5 एम्पियर का करंट इस अमीटर से पास होना चाहिए। अगर अमीटर से पास नहीं हुआ, थोड़ा सा भी कम हुआ तो दिक्कत हो जाएगी, रीडिंग में एरर आ जाएगी। रीडिंग में एरर ना लाने के लिए मैंने इसको क्या किया है, सीरीज में कनेक्ट किया है और इसका रेजिस्टेंस बहुत कम कर दिया है ताकि यहाँ पर इसकी वजह से करंट में ड्रॉप ना हो, है ना, वोल्टेज कुछ ड्रॉप ना हो जाए, और वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा तो करंट जो है हमारा कम हो जाएगा, है ना। तो इसका रेजिस्टेंस मैंने बहुत कम किया है। वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस जो है वो बहुत ज्यादा होता है ताकि करंट इसमें ना जाए, मैक्सिमम करंट इस रेजिस्टर से पास हो। बस हमें तो रीडिंग से मतलब है, तो रीडिंग इसमें आनी चाहिए, है ना। तो अमीटर को हम यहाँ पर सीरीज में कनेक्ट करेंगे। ए आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर केस स्टडी वाला क्वेश्चन है, फिर से वापस। Based on the given diagram answer the answer the questions given below. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्या स्टडी वाला क्वेश्चन है। Based on the given diagram answer the questions given below. In the given circuit connect a nichrome wire of length L between two points X and Y and note the ammeter reading. Ammeter की रीडिंग हमें यहाँ पर नोट करनी है। क्लियर? क्वेश्चन समझ में आ गया होगा बच्चों। यार क्वेश्चन को करने का बहुत ही सिंपल सा अप्रोच होता है। पहली बात, जब भी पढ़ने बैठे हैं तो यार एक कॉपी और पेन लेके जरूर बैठे, देन सारे जितने भी फॉर्मूले हैं उसको राइट डाउन कर लें, और यार फिर उसको राइट डाउन करने के बाद क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट करें। क्वेश्चन जहाँ तक समझ में आता है एक बार या तो पूरा पढ़ ले, नहीं आया समझ में फिर से पढ़े, नहीं आया समझ में फिर से पढ़े। क्वेश्चंस को ब्रेक कर करके पढ़े तो सारी चीजें समझ में आने लगती है, है ना। और लिखना जब स्टार्ट करोगे ना तो सारे क्वेश्चंस इजीली होने भी लगेंगे। क्वेश्चन को ब्रेक कर दिया करो। क्लियर है? चलिए देखो इसको। अब यहाँ पर मेरे को बात तो समझ में आ गई है कि ये बैटरी है, ये अमीटर है, ये एक्स एंड वाई दो पॉइंट है, इन दोनों के बीच में एक निक्रोम वायर लगाया हुआ है और मैंने अमीटर की रीडिंग को देख लिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 9। यहाँ पर क्या पूछा गया है, when this experiment is repeated by the inserting another nichrome wire of the same thickness but twice the length 2L, what changes are observed in the ammeter reading?
अब क्या किया है, ये सेम एक्सपेरिमेंट किया गया है। पहले तो अमीटर की रीडिंग ले ली है हमने, है ना। पहले निक्रोम वायर की लेंथ क्या थी, एल थी। अब निक्रोम वायर की लेंथ को हमने क्या कर दिया है, टू एल कर दिया है। थिकनेस उसकी अभी भी वही है, थिकनेस में हमने यहां पर कोई चेंजेस नहीं किया है। बस हमने क्या किया है कि जो लेंथ आपकी पहले एल थी, अब वो लेंथ कितनी हो गई है, टू एल हो गई है। तो अमीटर की रीडिंग में क्या चेंजेस आएंगे, आपसे यहां पर ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो यार बच्चों एक चीज समझना कि आपका जो आई है, अमीटर क्या मेजर करता है भाई, अमीटर आपका क्या मेजर करेगा, अमीटर आपका करंट कितना फ्लो हो रहा है ये मेजर करता है। अब अमीटर करंट कितना फ्लो हो रहा है मेजर करता है। रेजिस्टेंस का अगर आपको ये भी पता है, आपको ये भी पता है कि यहां पर वोल्टेज तो सेम है, तो आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आई के, आर आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आई के। अगर आर आपका बढ़ेगा तो आई आपका कम होगा। क्लियर है, आर आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। If R will increase then I will automatically decrease because it is inversely proportional to the R. Understood? Now the length of the nichrome wire will be 2L. कितनी हो गई है, कितनी हो गई है, 2L हो गई है। तो यहां पर आपको यह भी पता है कि R डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है L के। अगर लेंथ बढ़ेगी किसी भी वायर की तो भाई आपका रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा। मैंने आपको इस फॉर्मूले में भी बताया था, R equal to rho L upon A. L बढ़ेगा तो आपका R भी बढ़ेगा, लेंथ बढ़ेगी, ऑब्वियस सी बात है, लेंथ बढ़ेगी तो जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा कोलाइड करेंगे और इलेक्ट्रॉन्स को आगे फ्लो होने में दिक्कत होगी, प्रॉब्लम होगी, हिंड्रेंस होगा, है ना। सो यहां से रेजिस्टेंस आपका बढ़ गया है, रेजिस्टेंस बढ़ गया है तो आपका करंट क्या हो गया है, डिक्रीज हो गया है। लेंथ बढ़ने से रेजिस्टेंस बढ़ गया, रेजिस्टेंस बढ़ने से करंट जो है आपका डिक्रीज हो गया। तो कौन सा आंसर होगा, अमीटर रीडिंग विल इंक्रीज, ये तो गलत हो गया। Ammeter reading will decrease, definitely ये वाला आंसर आपका बिल्कुल सही है। अमीटर रीडिंग जो है आपकी वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। क्लियर है, करंट कम हो जाएगा। चलिए चाहे तो आप सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 आपसे यहां पर क्या पूछा गया है, state the changes that are observed in the ammeter reading if we double the area of cross section without changing the length in the above experiment. यार बच्चों अभी जो इससे पहले वाला नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन था, वहां पर हमने क्या चेंजेस किया था, वहां हमने लेंथ को चेंजेस किया कि लेंथ अगर एल थी आपकी तो उस टाइम मतलब उसमें उस वाले क्वेश्चन में हमने टू एल लेंथ कर दिया था। अब यहां पर हम क्रॉस सेक्शनल एरिया को चेंजेस कर रहे हैं तो क्या अमीटर की रीडिंग में चेंजेस आएंगे, ये हमें बताना है। यार बच्चों यहां पर क्वेश्चन आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। वी नो दैट कि आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। अगर एरिया आपका इंक्रीज होता है तो रेजिस्टेंस आपका यहां पर क्या होगा, रेजिस्टेंस आपका यहां पर डिक्रीज होगा, एरिया अगर इंक्रीज होता है। और अगर आपकी लेंथ जो है वायर की लेंथ इंक्रीज होती है तो एरिया भी, रेजिस्टेंस भी आपका क्या होता है, इंक्रीज होता है। इस कंडीशन में क्या किया है, क्रॉस सेक्शनल एरिया को हमने क्या कर दिया है, डबल कर दिया है। तो डबल कर देंगे तो यार आपका रेजिस्टेंस कम होगा, और अगर रेजिस्टेंस कम होगा तो यहां पर आपका जो करंट फ्लो हो रहा है वो क्या हो जाएगा, करंट फ्लो ज्यादा हो जाएगा, बिकॉज आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसके, करंट के। और आर अगर यहां पर आपका डिक्रीज होगा तो आई आपका इंक्रीज होगा, यानी कि जो करंट फ्लो हो रहा है सर्किट में वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो अमीटर की रीडिंग जो है आपकी वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज। सो कौन सा ऑप्शन आपके सही होगा, ammeter reading will increase, ammeter reading will decrease, will decrease to half, no change in ammeter reading. तो यार आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट, करेक्ट है। अमीटर की रीडिंग जो है आपके यहाँ पर क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। Now you can see the solution also, solution भी आपको यहाँ पर गिवन है, क्या हो जाएगी, अमीटर की रीडिंग इंक्रीज हो जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 क्या है, write SI unit of resistivity. Resistivity की एसआई यूनिट क्या होती है? सो यार इससे पहले वाले क्वेश्चंस में भी हमने रेजिस्टिविटी वाले फॉर्मूले को ही यूज किया था, और रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला क्या होता है, रो इक्वल टू, ये मतलब rho equal, equal to R A upon L होता है। और ये है किसका फॉर्मूला है, ये <coughs> रेजिस्टिविटी का। क्लियर। अब यहां पर आर जो है आपका रेजिस्टेंस, इसकी एसआई यूनिट होती है ओम, एरिया की एसआई यूनिट होगी मीटर स्क्वायर, और या लेंथ की भी आपकी मीटर होगा। मीटर से मीटर तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहां पर क्या बचने वाला है बच्चों यार, रो ये ओम मीटर, ये इसकी एसआई यूनिट होगी रेजिस्टिविटी की। रेजिस्टिविटी डिपेंड्स करती है किस पर, टेम्परेचर पर, और आपका मेटल कौन सा है। मैंने बोला था आपको कि अगर आपका गोल्ड है और एक तरफ आयरन है तो रेजिस्टिविटी किसकी ज्यादा है, आयरन की। गोल्ड की रेजिस्टिविटी यहां पर क्या होती है, कम होती है। मेटल चेंज होने पर आपकी रेजिस्टिविटी चेंज होती है। अगर मेटल सेम है, लेंथ चाहे उसकी कुछ भी हो, क्रॉस सेक्शनल एरिया चाहे उसका कुछ भी हो, बट बाकी उसमें रेजिस्टिविटी जो है वो सेम ही रहती है। और रेजिस्टिविटी की एसआई यूनिट क्या होगी, ओम मीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। यहां पर क्या पूछा है आपसे, write the mathematical expression for the Joule's law of heating. Joule's law of heating का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हमें यहां पर लिखना है। क्या फॉर्मूला होता है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग का, तो वो होता है बच्चों यार H equals to I square R T. और यार इससे और भी बहुत सारे वे से लिखा जा सकता है, इसे वोल्टेज की फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, इसे पावर की फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, और इसे इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। H जो होता है यहाँ पर हीट, जूल्स हीट है, I जो है आपका यहाँ पर करंट है, R जो है आपका यहाँ पर रेजिस्टेंस है, और T यानी कि कितने टाइम पीरियड के लिए बात कर रहे हैं वो चीजें, तो यहाँ पर <laughs> ये फॉर्मूला होगा।
ठीक है, so you can see that, uh, H equals to I square R T, where H is product, uh, produced heat, I current flowing through the device, T time of current flow और resistance of the appliances. Now move to the next question, question number 13. यहां पर क्या पूछा है आपसे? State the relation correlating the electric current flowing in the conductor and the voltage applied across it. Also draw a graph to show this relationship. State the relation correlating the electric current flowing in a conductor and the voltage applied across it. यार बच्चों, इस, ये पढ़ने पर हमें क्या पता लग रहा है कि यार ये ओम्स लॉ की बात कर रहा है। और ओम्स लॉ क्या कर, क्या, मतलब ओम्स लॉ होता क्या है? Current flowing in a conducting wire is directly proportional to the voltage. Voltage के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। V is directly proportional to the I, और जब हम प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटा, हटाते हैं तो यहां पर क्या आ जाता है? V equal to I R. ये ओम्स लॉ है, ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है किसका? ओम्स लॉ का। और यार जब हम यहां पर एक ग्राफ को प्लॉट करते हैं और जब हम ओमिक मेटल्स की बात कर रहे होते हैं, दो तरह के मेटल्स होते हैं, ओमिक मेटल होता है और एक नॉन ओमिक मेटल होता है। ओमिक मेटल्स होते हैं वो ओम्स के लॉ को परफेक्टली फॉलो करते हैं और जो नॉन ओमिक मेटल्स होते हैं वो ओम के लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। तो जो ओम के लॉ को फॉलो करते हैं वहां पर आपकी क्या होती है, एक स्ट्रेट लाइन मिलती है, इस तरीके की स्ट्रेट लाइन मिलेगी। यहां पर इस एक्सिस पर मैंने V वोल्टेज ले लिया है, वोल्टेज यहां पर वोल्टेज है V, इधर V बढ़ रहा है और इधर आपका करंट जो है इधर इंक्रीज हो रहा है। तो जितना ज्यादा वोल्टेज बढ़ाएंगे हम उतना ही करंट का, करंट और वोल्टेज का रेशियो हमेशा क्या होगा आपका सेम होगा। R इक्वल टू क्या होगा, V अपॉन I, और यहां पर जितना वोल्टेज हम बढ़ाएंगे उतना ही करंट आपका बढ़ जाएगा, यानी कि V और I का रेशियो हमेशा आपका क्या होगा, कांस्टेंट, और वो वायर का रेजिस्टेंस होता है। क्लियर है? सो ये, अ, यहां पर आप चाहें तो सॉल्यूशन देख सकते हैं। ये रहा आपका यहां पर, ये ग्राफ देख लो, करंट है यहां पर और ये पोटेंशियल डिफरेंस है। यहां पर जो हमें लाइन मिल रही है वो स्ट्रेट लाइन मिल रही है because of the ohmic metal, है ना। The flow of current in the conductor is directly proportional to the potential difference established across its provided the physical conditions remain same. इसकी physical conditions जो है वो same होनी चाहिए, यानी कि temperature में कोई differences नहीं होना चाहिए और एरिया जो है वो भी एक यूनिफॉर्म एरिया होना चाहिए, ऐसा नहीं कि नॉन यूनिफॉर्म एरिया हो, एरिया भी आपका यहाँ पर यूनिफॉर्म होना चाहिए। नाउ सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका यहाँ पर, सेकंड क्वेश्चन है, find the resistance of a conductor if the electric current flowing through it is 0.35 ampere when the potential difference across it is 1.4 volt. Find the resistance. Resistance हमें यहां पर फाइंड आउट करना है। यहां पर आपको करंट गिवन है, करंट कितना गिवन है 0.35 एम्पियर, और यार वोल्टेज भी आपको यहां पर गिवन है कितना 1.4 वोल्टेज। फाइंड आउट क्या करना है आपको, फाइंड आउट करना है करंट फाइंड आउट, यानी कि आई आपको यहां पर फाइंड आउट करना है। तो यार हम जानते ही हैं, we know, we know by the Ohm's law V equals to क्या होता है I R, और यहां पर R इक्वल टू क्या होगा V अपॉन I। वोल्टेज आपको गिवन है, करंट आपको सॉरी सॉरी हाँ करंट आपको गिवन है, वोल्टेज आपको गिवन है, रेजिस्टेंस यहां से फाइंड आउट करना है। तो वोल्टेज कितना है 1.4 है और 1.4 अपॉन 0.35, क्लियर। यहां से क्या आएगा, यहां से आपके R equal to 140 upon 35 हो जाएगा। नाउ 5 के टेबल से ये कट हो जाएगा, कितनी बार <coughs> कितनी बार कट होगा 5 के टेबल से, 7 टाइम्स कट होगा, ये 2 टाइम्स कट होगा, 4 8 आएगा यहाँ पर। देन आर इक्वल टू कितना हो गया यहाँ पर 28 अपॉन 7, और ये कितनी बार जाएगा बच्चों यार 4 टाइम्स कट होगा, तो यहाँ कितना आ जाएगा 4 ओम। तो आपका जो रेजिस्टेंस आएगा वो रेजिस्टेंस कितना आने वाला है 4 ओम रेजिस्टेंस आएगा, अगर करंट आपका 0.35 एम्पियर है और आपका वोल्टेज जो अप्लाई कर रहे हैं हम वो कितना है 1.4 ओम, तो उस वायर का जो रेजिस्टेंस होगा वो कितना होगा 4 ओम का रेजिस्टेंस होगा। Now you can see the solution also, solution is also given here. देखो 4 ओम यहां पर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। क्या पूछा है आपसे यहां पर, calculate the resistance of a 1 kilometre long copper wire of area of cross section 2 into ten raised to the power minus 2 centimeter square. The resistivity of copper is 1.623 into ten raised to the power 8 meter ohm meter है। यहां से फाइंड आउट क्या करना है हमें, रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करना है। जो जो हमें यहाँ पर गिवन है वो सभी हम यहाँ पर लिख देंगे बच्चों यार। सो वी आर गिवन, क्या क्या हमें यहाँ पर गिवन है, वी आर गिवन, यहाँ पर हमें गिवन है लेंथ, तो लेंथ कितनी है आपकी 1 किलोमीटर, और अगर ये किलोमीटर में बच्चों तो यार पहले इसे हम एसआई यूनिट में कन्वर्ट करेंगे। सारी जितनी भी जो यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल एरिया दिया हुआ है आपको, जो रेजिस्टेंस आपको यहाँ पर दिया हुआ है, सभी की यूनिट जो है आपके यहाँ पर सेम होनी चाहिए, एसआई यूनिट में होना चाहिए। तो 1 किलोमीटर को पहले मैं कन्वर्ट कर दूंगा किसमें, मीटर में, तो ये कितना हो गया, हो गया आपका 1000 मीटर। और क्या गिवन है आपको यहाँ पर, एरिया गिवन है, एरिया कितना है two into ten to power two into ten to the power minus two है, और ये सेंटीमीटर स्क्वायर में है तो इसे भी मीटर में कन्वर्ट कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा two multiply by ten to the power minus two multiply by ten to the power minus four metre square हो जाएगा। क्लियर। और आपको रेजिस्टिविटी भी गिवन है, तो रेजिस्टिविटी कितनी है, One point six two three into ten to the power कितनी है बच्चों, ten to the power minus eight ohm metre. Okay, so ये आपकी क्या है, ये आपके सारी जो चीजें गिवन है, यहाँ पर सारे लेंथ गिवन है, एरिया गिवन है, रेजिस्टिविटी गिवन है, और आपको फाइंड आउट क्या करना है, आर फाइंड आउट करना है। और हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है आर को फाइंड आउट करने का, अगर ये सारी चीजें गिवन है तो हमें, तो आर इक्वल टू क्या होगा, रो एल अपॉन ए होता है बच्चों। समझ में आ गया, आर इक्वल टू क्या होता है, रो एल अपॉन ए। और यार यहाँ सारी वैल्यूज को पुट कर देंगे तो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा, रो कितना है अपने पास यहाँ पर 1.623 मल्टीप्लाई बाय ten to the power minus eight, और यार यहाँ से एल गिवन कितना है थाउजेंड, तो यहाँ आ जाएगा थाउजेंड डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा बच्चों, एरिया कितना है two into ten to the power two into ten to the power minus two multiply by ten to the power minus four. और यार जब इसे सॉल्व करेंगे, है ना, जब इसे सॉल्व करने बैठेंगे तो यार आर आपका कितना निकल के आ जाएगा, यहाँ से 8.1 ओम यहाँ से आर आपका निकल के आ जाएगा, और यही आपका आंसर है बच्चों, है ना। जब इसे सॉल्व करेंगे, ये पूरी जो डिजिट्स हैं आपके, इनको सभी को जो नंबर्स हैं इनको सभी को सॉल्व करेंगे तो कितना निकल के आ जाएगा आपका two eight point one ohm resistance आपका यहाँ पर निकल के आएगा। चलिए ना आप देख भी सकते हैं, now you can see the solution, solution भी देख सकते हैं आप, ये रहा सॉल्यूशन आपका, और 8.1 ओम यहां पर आपके निकल के आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 में आपसे यहां पर क्या पूछा है, consider the following circuit, what would be the reading of the ammeter and the voltmeter when key is closed, give the reason to justify your answer. ठीक, अमीटर और वोल्ट मीटर की यहां पर क्या रीडिंग होगी, ये जो सर्किट आपको दिखाया है 8 ओम, 5 ओम, 12 ओम के तीन रेजिस्टेंस यहां पर लगे हुए हैं। ये सर्किट है, सर्किट में आपका अमीटर कनेक्ट किया हुआ है यहाँ पर सीरीज में और वोल्ट मीटर यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है। वोल्ट मीटर आपका 12 ओम पर ही कनेक्ट किया है, 12 ओम पर ही आपका यहाँ पर वोल्ट मीटर कनेक्ट किया है। तो यहाँ पर आपको अमीटर की रीडिंग पूछ रहे हैं और आपसे वोल्ट मीटर की रीडिंग पूछी गई है, यानी कि सिंपली मैं आपको बता दूं कि करंट और वोल्टेज दोनों पूछे गए हैं। ठीक, तो क्या अप्रोच होगी हमारी यहाँ पर करने की, पहले तो सबसे पहले हम अगर ओम्स के लॉ से जानते हैं आर इक्वल टू क्या होता है, V R equal to V upon I होता है। ठीक, सो यहां से पहले सॉरी V इक्वल टू क्या होगा, V इक्वल टू होगा आपके आई आर, और हमें फाइंड आउट क्या करना है, आई फाइंड आउट करना है, तो I इक्वल टू क्या हो जाएगा, V अपॉन आर होगा। ये जो आर है ना, ये आर बच्चों यार आर इक्विवेलेंट है, समझ में आ रहा है, आर इक्विवेलेंट है, और ये तीनों जो रेजिस्टेंस हैं आपके, ये तीनों रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्टेड है। तो सीरीज में कनेक्टेड है तो पहले हमें यहां पर आर इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा। तो आर इक्विवेलेंट कितना होगा, आर इक्विवेलेंट जो होगा आपका वो होगा R one plus R two plus R three और यार आर वन कितना है आपका फाइव और यार आर टू कितना है आपका एट और आर थ्री आपका कितना है ट्वेल्व। तो यार इन तीनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव ओम आपका आर इक्विवेलेंट होगा। जो आर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो कितना है ट्वेंटी फाइव ओम। और यार यहां से हमें फाइंड आउट क्या करना है, करंट को फाइंड आउट करना है कि अमीटर की रीडिंग कितनी होगी। अमीटर की रीडिंग कितनी होगी तो I इक्वल्स टू कितना आएगा V अपॉन आर। V आपको यहां पर गिवन है कितना सिक्स वोल्ट, तो सिक्स वोल्ट आपका यहां आ जाएगा और आर कितना है, आर का आपका यहां पर टू ट्वेंटी फाइव है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव ओम है। तो यहां से <coughs> यहां से आई कितना आया भाई, ऐसे डिवाइड तो होगा नहीं, तो zero point zero point sixty हो गया है, यहाँ पर टू टाइम्स जाएगा तो टू टाइम्स चला गया है और फिर हंड्रेड टेन बचेगा, जीरो बढ़ जाएगा तो कितना फाइव टाइम्स जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका zero point two five ampere current होगा। समझ में आ गया, zero point two five ampere current का फ्लो होगा इस सर्किट के अंदर। समझ में आ गया बच्चों यार कि zero point two five reading होगी अमीटर की। क्लियर। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है कि वोल्टमीटर में कितना वोल्टेज होगा, यहां पर कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा होगा। तो ये अगर हमें फाइंड आउट करना है तो यही हमारे पास फॉर्मूला है, V equals to I R हो गया है और I हमें पता चल गया है कितना है जीरो पॉइंट टू फाइव, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि सिक्स अपॉन टू फाइव भी लिख देंगे हम, सिक्स अपॉन टू फाइव हो गया है और ट्वेंटी फाइव। और आर कितना है, आर आपका यहाँ पर बच्चों आर इक्विवेलेंट नहीं आएगा, आर इक्विवेलेंट नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा ट्वेल्व, है ना, क्योंकि यहां पर हम निकाल क्या रहे हैं इसी का, सिर्फ इसी का निकाल रहे हैं। तो यहां पर आपके आने क्या वाला है R equivalent, not no R equivalent नहीं आएगा, सिर्फ आर ये वाला आएगा ट्वेल्व ओम। तो यहां से इसे कट कर दो, तो कट करने पर बच्चों क्या आ रहा है देख लेते हैं। यहाँ पर टू फाइव है तो V equals to zero point two five था, यहाँ पर टू फाइव मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व है तो V equals to twenty five upon hundred है और इसे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहां से कितना आ जाएगा V equals to आपका हंड्रेड हो गया, टेन आ जाएगा इसका जीरो और यहां पर कितना आ गया जीरो टेन, तो ट्वेंटी फाइव और टेन, टेन कितना हो गया आपका थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड। सो यहां से V equals to आ जाएगा आपका three point five volt, three point five volt आपका यहाँ पर आंसर निकल के आएगा। क्लियर है? So now you can see the solution. Solution भी आपको यहाँ पर गिवन है। सॉल्यूशन देखो आप यहाँ पर कितना आया जीरो पॉइंट टू फोर और यहाँ पर two point eight eight, two point eight eight आ रहा है बच्चों यार, ये तो सिक्स और ट्वेल्व ही अपने भी यहाँ पर सिक्स एंड ट्वेल्व है और नीचे ट्वेंटी फाइव है बच्चों, तो ट्वेंटी फाइव किया अपन ने तो ये कितना आया आपके निकल के, और सॉरी यहाँ पर हमने थोड़ी सी गलती कर दी है बच्चों यार, आई आपका कितना निकल के आया टू जीरो पॉइंट टू फाइव एम्पियर। और यार यहाँ पर वोल्टेज हमें फाइंड आउट करना है, तो V इक्वल्स टू क्या होता है आई आर, और यार V इक्वल्स टू आई आर है तो यहाँ पर आर हमें आर इक्विवेलेंट वाला नहीं लेना है, कौन सा लेना है, ये वाला आर लेना है 12 ओम। तो यहाँ से क्या आ जाएगा V इक्वल्स टू करंट कितना फ्लो हो रहा है सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी फाइव, और यार यहाँ पर ये कितना है आपका आर कितना है 12 ओम का है, तो V इक्वल्स टू कितना हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व ओम है, यानी कि हम इसे और six multiply by six multiply by twelve upon twenty five है, तो यहाँ से V equals to seventy two upon twenty five होगा। कितने टाइम्स कटेगा बच्चों यार, टू टाइम्स कट होगा ये, तो यहाँ से टू टाइम्स कट कर देते हैं इसे, टू टाइम्स कट हो गया, कितना बचा है आपके यहाँ पर ये टू टाइम्स कट हो गया है, तो यहाँ पर ये बच रहा है आपके ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू बच रहा है, जीरो बढ़ जाएगा आपके यहाँ पर, तो फोर एट टाइम्स आपके यहाँ पर ये चला जाएगा, तो 2.8 के लगभग कुछ ऐसे वोल्टेज आएगा आपका 2.8 के लगभग। क्लियर है? सो ये आपका आंसर होगा 2.8 के लगभग यहाँ पर आंसर आएगा आपके, तो ये रहा बच्चों आपका 2.8 के लगभग। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 16 में, calculate the total cost of running the following electrical devices in the month of September if the rate of one unit of electricity is rupees 6। ठीक, तो electric heater of 1000 watt for 5 hours daily. आपको यहां पर क्या फाइंड आउट करना है कि यार <laughs> क्या कितना, calculate the total cost of running, कितनी कॉस्ट आ रही है जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं उनको रन करने की कितनी कॉस्ट आ रही है आपकी, ये आपसे पूछा गया है। एक यूनिट का जो चार्जेस आपसे लिया जा रहा है वो सिक्स रुपीज लिए जा रहे हैं। तो यार अगर एक इलेक्ट्रिक हीटर है जिसका जो पावर है वो आपको गिवन है कितनी, हंड्रेड थाउजेंड वॉट, और यार कितने टाइम के लिए यूज कर रहे हैं, फाइव आवर्स डेली यूज कर रहे हैं, कितने एक महीने के लिए करेंगे तो यार कितना आ जाएगा यहाँ पर थर्टी। और जो हम वन यूनिट होती है बच्चों यार, इस वन यूनिट को हम हमेशा किसमें लिखते हैं, वन किलो वोट आवर्स में लिखते हैं, वन किलो वोट आवर में। तो यहां से वन किलो वोट आवर निकालना है हमें, तो पहला जो फर्स्ट वाला है वन, ये कितना किलो वोट आवर होगा, तो यहाँ पर पहला तो हीटर की जो पी है, हीटर का जो पी है वो कितना है, थाउजेंड वोट है। इससे पहले तो मैं किलो वोट में बदल दूंगा, तो थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो यार ये कितना आ जाएगा आपका वन किलो वोट हो गया है। क्लियर, वन किलो वोट हो गया है। कितने घंटे के लिए यूज कर रहे हैं, टी इक्वल टू आ जाएगा आपका फाइव आवर्स डेली। डेली है बच्चों ये, है ना, तो डेली है तो इसका मतलब आ गया है आपका ये कि टी इक्वल टू हो जाएगा आपका five multiply by thirty. Clear. So यहां से कितनी एनर्जी जो है वो यूज हो रही है वो आपकी यूज होगी, ई एनर्जी जो है आपका कितना यूज हो रहा है यहाँ पर थाउजेंड वन के ई एनर्जी जो हीट एनर्जी मान लो या कोई सी भी एनर्जी मान लो आप इसे हीट एनर्जी मान लेता हूं मैं, तो ये कितनी यूज हो रही है आपकी P मल्टीप्लाई बाय T, और ये P मल्टीप्लाई बाय T कितना है आपका यहाँ पर P, P कितना है आपका one kilo watt, one kilo watt multiply by five multiply by thirty. So यहां से कितना आ जाएगा एक सौ वन फिफ्टी किलो वाट आवर्स यहां से पावर निकल के आई। इतनी एनर्जी हम बस इलेक्ट्रिक हीटर में यूज कर रहे हैं, इतनी वाली एनर्जी। दूसरा क्या है आपका electric refrigerator of 400 watt for 10 hours daily. Electric refrigerator को यूज कर रहे हैं और यार यहां पर जो एनर्जी 400 वॉट का ये क्या है, इसकी पावर है, और डेली हम कितने घंटे यूज कर रहे हैं इसको, 10 आवर्स यूज कर रहे हैं। तो यार सेकंड वाले में क्या होगा आपका, यहाँ पर सेकंड वाले में एनर्जी जो यूज होने वाली है P पहला तो इससे कितना है 400 वॉट, और यहां से इसे हम किलो वॉट में बदल देंगे तो कितना हो जाएगा 400 अपॉन थाउजेंड, थाउजेंड किलो वॉट हो जाएगा। क्लियर। और <coughs> कितने टाइम के लिए 10 आवर्स डेली हम यूज कर रहे हैं इसे, और कितने दिन के लिए, तो डेली डेली यूज कर रहे हैं तो 30 डेज हो जाएंगे, 10 मल्टीप्लाई बाय 30। क्लियर। सो यहां से कितनी एनर्जी यूज हो रही है बच्चों यार, आ, आपके एनर्जी यूज हो रही है यहाँ पर P मल्टीप्लाई बाय T, और P कितना है आपका यहाँ पर 400 अपॉन हंड्रेड थाउजेंड, और T कितना है आपका यहाँ पर, T है आपका 10 मल्टीप्लाई बाय 30 किलो वाट आवर्स यहाँ पर होगा आपका किलो वाट आवर्स। तो यहाँ से क्या हो रहा है, टू जीरो से टू जीरो तो ये कैंसिल आउट हो गई, एक से ये कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पर क्या बच रहा है, वन ट्वेंटी आ गया आपका, one twenty kilo watt hours. Total energy जो, टोटल एनर्जी जो कंज्यूम हुई है वो टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम हुई है, total energy, energy consumed, consumed कितनी हुई है आपकी यहाँ पर one two one five zero plus one two zero, जो टोटल जो एनर्जी कंज्यूम हुई है आपकी कितनी हुई है two seven zero kilo watt hours. एक वन किलो वाट आवर्स की जो आपका एक्सपेंडिचर है वो कितना है, सिक्स रुपीज का है, तो टू सेवेंटी किलो वाट आवर्स का कितना का होगा, ये होगा आपका two seventy multiply by six, so यहां से कितना आ जाएगा जीरो, आ, <coughs> फोर और यहां से, आ, सिक्सटीन, वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज यहां पर आपके खर्च होंगे इन दोनों को चलाने में, है ना। 1620 रुपीज आपके यहाँ पर खर्च होंगे इन दोनों को यूज करने में। सो ये आपका रहा आंसर, 1620 रुपीज यहाँ पर आपके खर्च होंगे, ठीक है, ये एक्सपेंडिचर्स होगा आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। और क्वेश्चन नंबर 17 में क्या पूछा है, write the Joule's law of heating. Joule's law of heating क्या है, तो जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग आपको बता ही दिया था मैंने, क्या होता है, H equals to I square R T. Clear. So A जो है आपका क्या होगा, H equals to I square R T. और यार यहाँ पर H जो है आपके वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है I के। अगर आपका करंट इंक्रीज होता है तो यार जूल्स हीटिंग जो है वो भी आपकी क्या होगी, इंक्रीज होगी। H directly proportional to the R होता है, जितना ज्यादा रेजिस्टेंस होगा उतना ही ज्यादा हीट प्रोड्यूस होगी। Time, H is directly proportional to the time, जितने ज्यादा टाइम के लिए आप करंट फ्लो करोगे उतनी ही ज्यादा आपके यहाँ पर एनर्जी प्रोड्यूस होगी। H is directly proportional, Joule's heating जो है H is directly proportional to the I, H is directly proportional to the R, H is directly proportional to the T. तीनों बढ़ेंगे, इंक्रीज होंगे तो तीनों में हीट जो है आपके ज्यादा होगी। Joule's law of heating, heat produced in a resistor is directly proportional to the square of current for a given resistance, directly proportional to the resistance for a given current and directly proportional to the time for the for which the current flow through the resistor. यहां पर ये रहा फॉर्मूला आपका H equals to I square R T. Clear है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका two lamps, one rated hundred watt, two twenty volt and the other sixty watt and 220 watt are connected in a parallel to electric, electric main supply. Find the current drawn by the two bulbs from the line if the supply voltage is 220 volt. Volt. So यहां पर आपसे क्या पूछा गया है, दो बल्ब हैं, दोनों बल्ब आपके पैरेलली कनेक्टेड हैं, एक का जो पावर है वो कितनी है, 100 वोट है, और दूसरे की जो पावर है आपकी वो कितनी है, 60 वोट है। दोनों को 220 वोल्ट के सप्लाई वोल्टेज दिया गया है और यहां से आपसे पूछा गया है कि यार दोनों में करंट का कितना फ्लो होगा। तो यार दोनों में कितने करंट का फ्लो होगा, यहाँ किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। हमारे पास बहुत ही एक फॉर्मूला है सिंपल सा, P equals to V I होता है बच्चों यार। V हमें गिवन है, I हमें गिवन है, V हमें गिवन है और P हमें यहाँ पर गिवन है दोनों बल्ब्स के लिए। तो दोनों बल्ब्स के लिए हमें V और P गिवन है, तो यहाँ से करंट जो है हम इजीली फाइंड आउट कर लेंगे। तो यहाँ I equals to क्या हो जाएगा, P अपॉन V होगा। P कितना है, फर्स्ट बल्ब के लिए 100 है, तो यहाँ पर 100 वोट हो गया है। और यार V कितना है, 220 है, तो यहाँ से 0 से तो 0 कैंसिल आउट हो गया है। और क्या आ जाएगा बच्चों यार, यहाँ पर Five upon five upon eleven ampere ये करंट आपका फर्स्ट वाले बल्ब से फ्लो होगा, फाइव अपॉन इलेवन एम्पियर। और अगर सेकंड वाले बल्ब के लिए, फर्स्ट लिख देता हूं, सेकंड बल्ब के लिए अगर बात करें तो कितना होगा, P two upon V two, और यार यहां पर कितना होगा आपका, P2 कितना है 60 है तो यहां पर 60 लिख देंगे, V2 कितना है आपका 220 वोल्ट है तो 220 हो गया, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया है, तो यहां पर कितना आ जाएगा आपका थ्री अपॉन इलेवन एम्पियर का करंट सेकंड वाले बल्ब से फ्लो हो रहा है। क्लियर? दोनों बल्ब के कितना एम्पियर करंट का फ्लो होगा, दोनों अगर पैरेलली कनेक्टेड है, 100 वोल्ट वाले से फाइव अपॉन इलेवन होगा और जो सेकंड वाला है 60 वोल्ट वाला, इससे कितना हो रहा है थ्री अपॉन इलेवन एम्पियर करंट का फ्लो हो रहा है। क्लियर? सो यहां पर चाहें तो सॉल्यूशन भी देख सकते हैं, ये रहा आपका सॉल्यूशन भी गिवन है आपको और ये रहा। क्लियर? चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। और क्वेश्चन नंबर 18 में आपसे क्या पूछा है, show how would you join three resistors each of resistance 9 watt so that the equivalent resistance of the combination is 13.5 watt and 6 watt. 9 watt नहीं है बच्चों यार, ये यार रेजिस्टेंस ओम में होता है, ये यूनिट ही गलत लिखी हुई है यहाँ पर, है ना, यूनिट ही गलत लिखी हुई है, <laughs> यूनिट को सही कर लेना, यहाँ पर वोट नहीं होता है, यूनिट जो होती है 9 ओम होगी और यहाँ पर 13.5 ओम होगा और यहाँ पर 6 ओम होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस की यूनिट आप जानते हैं यार, रेजिस्टेंस की यूनिट जो होती है वो क्या होती है, ओम, और वॉट्स जो यूनिट होती है वो पावर की यूनिट होती है। अब यार थ्री नाइन ओम के तीन रेजिस्टेंसेस हैं आपके पास, अब इन 9 ओम के तीन जो रजिस्टर है इन्हें किस तरीके से, किस वे से हम जमाएं, किस वे से हम कनेक्ट करें कि हमें एक में तो 13.5 जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो मिला है और एक में हमें 6 ओम का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिला है। यार थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है बच्चों, ये है ना, ये इतना इजी गोइंग हो नहीं जाएगा, ऐसा है नहीं कि फॉर्मूला में पुट करेंगे और निकल के आ जाएगा, नहीं, यहाँ थोड़ा सा तो दिमाग लगाना ही लगाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जब प्रैक्टिस इतनी अच्छी हो जाएगी तो ऑटोमेटिक निकलने लगेंगे। क्लियर है? तो हमारे पास कितने हैं, तीन रेजिस्टेंस है। मैं भी बिल्कुल आपके जैसे ही चलता हूं, पहले मैं इन्हें सभी को सीरीज में कनेक्ट कर देता हूं, है ना। तीन जो रजिस्टर्स हैं 9 ओम के, इन्हें तीनों को मैंने सीरीज में कनेक्ट कर दिया है। सीरीज में आप जानते हैं यार सिंपली एल्जेब्रिकली सम हो जाता है, तो ये 9 प्लस 9 प्लस 9 कितना हो जाएगा, 27 हो गया है। और यार ये तो भाई 27 हो गया है, चाहिए कितना हमें 13.5, तो ये तो पॉसिबल है नहीं, है ना, ये वाला तो गलत हो गया, तीनों को हम सीरीज में कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। अच्छा, तीनों को सीरीज में कनेक्ट नहीं कर सकते हैं तो कौन सा और दूसरा मेथड है, दूसरा मेथड है हमारे पास पैरेलल वाला, कि तीनों को पैरेलली कनेक्ट कर दो, ठीक है, पैरेलली कनेक्ट करके देख लेते हैं। तो पैरेलली अगर हम कनेक्ट करके देखते हैं तो बच्चों यार कितना आने वाला है यहाँ पर देख लेते हैं, तीनों को भी हम पैरेलल कनेक्ट करके देख लेता हूं मैं। तो यहां जब मैंने इनको पैरेलल कनेक्ट किया तो I know that R equivalent equal to कितना हो जाएगा, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. और यार यहां से कितना मिलेगा मेरे को, one upon nine plus one upon nine plus one upon nine, और यहां पर नाइन एलसीएम ले दूंगा मैं, और नाइन एलसीएम ले लिया तो यहां पर कितना आ जाएगा, one plus one plus one plus one, और वन अपॉन आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा निकल कर यहां से थ्री अपॉन नाइन, और यार ये कट होगा तो यहां पर कितना आ जाएगा वन अपॉन थ्री, और यहां से आर इक्विवेलेंट कितना निकल के आया आपका थ्री ओम। बच्चों यार थ्री ओम भी मुझे चाहिए ही नहीं है ना, सो ये भी गलत हो गया। समझ रहे हो, समझ रहे हो ना कि यहां पर थर्टीन पॉइंट फाइव ओम का करंट चाहिए इक्विवेलेंट, और यहां पर कितना चाहिए, सिक्स ओम का इक्विवेलेंट करंट चाहिए, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस चाहिए। मैंने दोनों में कनेक्ट करके देख लिया है, सीरीज में किया तो 27 ओम हो गया है, और यार पैरेलल कनेक्ट किया तो यहां पर कितना ओम हो गया है, थ्री ओम हो गया है। तो दोनों चाहिए ही नहीं मुझे, है ना, मुझे कितना चाहिए, थर्टीन पॉइंट फाइव चाहिए। अब यार कौन सा क्या मेथड लगाऊं, किस तरीके से कनेक्ट करूं, तो दो तरीके तो मैंने देख लिए, दोनों गलत हो गए। चलिए तीसरे पे भी चलते हैं। तीसरा ऐसा करते हैं, ऐसा करके देख रहे हैं भाई, हो भी सकता है कि सही हो जाए, हो भी सकता है कि गलत भी हो जाए, है ना। तो तीसरा करके देखते हैं कि तीसरे में हम क्या करते हैं, दो रेजिस्टेंस को पैरेलल कर लेते हैं और एक को सीरीज में कर देते हैं, ऐसा भी करके देख लेते हैं। दो रेजिस्टेंस को क्या करते हैं, पैरेलल कनेक्ट कर लेते हैं और एक रेजिस्टेंस को क्या कर देते हैं, सीरीज में कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, ऐसा करके देख लेते हैं। ये लो, दो रेजिस्टेंस को मैंने क्या कर दिया है, पैरेलल कनेक्ट कर दिया है, ठीक है, और एक रेजिस्टेंस को मैं क्या कर देता हूं, सीरीज में कनेक्ट कर देता हूं, ठीक है। ऐसा करके देख रहे हैं, है ना, हो भी सकता है कि ये गलत हो जाए, हो भी सकता है कि ये सही हो जाए, पर बच्चों यार करके तो देखना पड़ेगा, है ना, बिना किए हुए तो कुछ नहीं मिलेगा। सो, यहां पर क्या आ गया, नाइन ओम, नाइन ओम, नाइन ओम, और यार यहां से रेजिस्टेंस को अगर हम फाइंड आउट कर रहे हैं तो आर इक्विवेलेंट कितना होने वाला है। तो पहले तो मैं क्या कर रहा हूं, <coughs> पहले तो मैं भाई ये दो, दो जो नाइन ओम नाइन ओम के है ना, इन दोनों नाइन ओम नाइन ओम को क्या करता हूं मैं, जो पैरेलल में है पहले तो इनको निकाल लेते हैं, इनका आर इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट कितना होगा, वन अपॉन आर इक्विवेलेंट वन लिख देता हूं बच्चों, है ना। सो यहां से कितना आ जाएगा, one upon nine plus one upon nine, इन दोनों को किया कर रहा हूं मैं, इन दोनों को सिर्फ, है ना, ये दोनों। तो यहां से कितना आ जाएगा, नाइन एलसीएम ले लिया है मैंने, प्लस वन प्लस वन हो गया है, तो यहां से one upon R equivalent one लिखा है, सो यहां से कितना आ जाएगा टू अपॉन नाइन, और यार यहां से वन आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, नाइन अपॉन टू हो गया है। क्लियर। चलिए ये अब इसका डायग्राम बना रहा हूं वापस से मैं, तो ये क्या आ जाएगा, नाइन ओम हो गया है, और यार इस वाले का कितना हो गया है आपका, ये हो गया है आपके नाइन अपॉन टू ओम हो गया है। अब ये दोनों सीरीज में है, दोनों सीरीज में है तो इनका भी इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं। दोनों सीरीज में है तो इनका इक्विवेलेंट कितना होगा, कितना होगा बच्चों, यहां पर निकालते हैं, ठीक है। सो ये यहां तक हो गया। अब इसका आर इक्विवेलेंट निकाल रहे हैं और ये फाइनल आर इक्विवेलेंट है, है ना। So R final, R equivalent final ये कितना होगा, nine plus, simply algebraically sum हो जाता है nine plus nine upon two, और यहां से टू एलसीएम आ जाएगा, तो यहां से एटीन प्लस कितना हो जाएगा नाइन, और एटीन प्लस नाइन ट्वेंटी सेवन होगा, ट्वेंटी सेवन होगा, तो R equivalent final equal to twenty seven upon two. और जब यार बच्चों इसे कट करेंगे ना तो कितना आने वाला है, थर्टीन पॉइंट फाइव ही आएगा, है ना। सो यहां से कितना आ गया, thirteen point five, thirteen point five ohm current आ गया, और यही तो हमें चाहिए था। तो यहां से हमें थर्टीन पॉइंट फाइव ओम करंट मिल गया। पहला कनेक्शन तो हमारा इस तरीके का होना था, समझ में आ गया। पहले तो हमने क्या किया, दो रेजिस्टेंस थे, दोनों रेजिस्टेंस को पैरेलली लगा दिया, दो रेजिस्टेंस को और एक रेजिस्टेंस को सीरीज में लगा दिया, और उससे हमें जो आर इक्विवेलेंट मिला वो कितना मिला, थर्टीन पॉइंट फाइव ओम। अब हमें फाइंड आउट करना है कि भाई अब इन्हें किस तरीके से अरेंज करें कि ये जो आर इक्विवेलेंट है वो आर इक्विवेलेंट हमें कितना मिले, सिक्स ओम का मिले, ठीक है। तो यहां पर कैसे करते हैं, आर इक्विवेलेंट जो अगर हमें सिक्स ओम का चाहिए तो कितना होगा, सिक्स ओम के लिए क्या करूं, तो भाई <coughs> सारे मेथड तो मैंने लगा के देख लिए हैं, एक को सीरीज, तीनों को सीरीज में करके देख लिया है, तीनों को मैंने पैरेलल करके देख लिया है, है ना, तीनों को पैरेलल करके देख लिया है, दो को पैरेलल एक को सीरीज करके देख लिया है। अब एक और मेथड मेरे पास बचा है, क्या है वो, दो को सीरीज में और एक को पैरेलल करके देख लेते हैं, दो को सीरीज में और एक को उसके पैरेलल में करके देख लेते हैं। तो ये मैंने दो को सीरीज में कर लिया है, सीरीज में कर लिया है, और एक को मैंने इसके पैरेलल कर दिया है। अब देख लेते हैं, देखिए क्या निकल के आता है, है ना। तो यहां से निकाल के देखते हैं कि कौन सा निकल कर आएगा। सो देखो यार बच्चों, नाइन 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 ओम तीनों हैं, दोनों सीरीज में हैं, तो पहले ये वाला कर लेते हैं, R equivalent, R equivalent equal to कितना आ जाएगा, नाइन प्लस नाइन, और ये कितना हो जाएगा यार, एटीन ओम हो जाएगा बच्चों। समझ में आ गया, है ना। आर इक्विवेलेंट जो है आपका nine plus nine equal to eighteen ohm हो गया है। अब यार एटीन ओम यहां हो गया है। अब आपका वही मैं इक्विवेलेंट बना रहा हूं, एक डायग्राम इक्विवेलेंट बना रहा हूं, तो यहां से ये कितना हो जाएगा यार, ये देखो इधर, यहां से ये सीरीज में हो गया और ये भी ये पैरेलल हो गए दोनों अब, है ना। और ये कितना हो गया, एटीन ओम का हो गया, और ये आपका नाइन ओम का हो गया। अब इन दोनों का भी आर इक्विवेलेंट निकाल लेंगे, निकाल लो भैया, आर इक्विवेलेंट भी निकाल लेते हैं। तो R one upon R equivalent, क्योंकि दोनों पैरेलल है और ये फाइनल है, सो ये वन अपॉन आर वन हो गया plus one upon R one हो गया, आर टू हो गया सॉरी। सो यहाँ से वन अपॉन आर वन कितना हो गया, one upon eighteen plus one upon nine upon eighteen, यहाँ पर एलसीएम ले लिया है हमने, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन प्लस टू टाइम्स होगा, तो यहाँ पर थ्री अपॉन एटीन आ जाएगा, वन अपॉन आर इक्विवेलेंट। तो यहाँ पर वन अपॉन आर इक्विवेलेंट आपके हो गया थ्री अपॉन एटीन। और यार ये कुछ कट रहा है क्या, कुछ कट रहा है क्या, हाँ सिक्स टाइम्स कट रहा है ना यार, तो वन अपॉन सिक्स हो गया, तो वन अपॉन सिक्स हो गया, तो आर इक्विवेलेंट फाइनल वाला जो होगा वो कितना आ जाएगा आपका यार, सिक्स ओम रेजिस्टेंस होगा। क्लियर? तो ये वाला भी हमारा बिल्कुल करेक्ट हुआ कि जो फर्स्ट अरेंजमेंट करना था हमें, वो फर्स्ट अरेंजमेंट बच्चों करके देखना पड़ेगा, है ना, कोई शॉर्टकट नहीं है, किसी तरीके का कोई शॉर्टकट नहीं है, सारी चीजें दिमाग लगाकर करनी ही पड़ेगी। सीरीज में कनेक्ट करना पड़ेगा, देन पैरेलल करना पड़ेगा, हो सकता है दोनों गलत हो जाए, फिर उसके बाद दूसरे मेथड्स लगाने पड़ेंगे, दो को सीरीज में एक को पैरेलल और एक को सीरीज में दो को पैरेलल, इस तरीके से करना पड़ेगा, है ना। तो जब हमने करके भी देखे हैं आपके सामने, मैंने किया भी है, और यहाँ मेरे पास एक 18 ओम निकल कर आया, तो एट, सॉरी 18 नहीं 13.5 वाला निकल कर आ गया, और यहाँ पर जब इस वाला कनेक्शन ऐसा कनेक्शन किया तब मेरे पास यहाँ पर 6 ओम रेजिस्टेंस निकल कर आ गया है। क्लियर है? सो आई होप कि आपको ये बहुत क्लैरिटी से समझ में आ रही होगी चीजें, है ना, डायरेक्ट में जा रही होगी दिमाग में, अगर कंसंट्रेशन हाई है तो डायरेक्ट दिमाग में जा रहा होगा तुम्हारे सब कुछ। चलिए भाई नेक्स्ट, चाहे तो आप इसका सोल्यूशन भी देख सकते हैं, सोल्यूशन भी आपको यहाँ पर गिवन है, 13.5, अ, ओम है और यहाँ पर 6 ओम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है बच्चों, कौन क्वेश्चन नंबर है, कहाँ आ गए यार, देखो इधर क्वेश्चन नंबर क्या हो रहा है यार ये, हम्म, क्वेश्चन नंबर 19, यहां पर क्या पूछा है आपसे क्वेश्चन नंबर 19 में, in the given circuit A B C D are four lamps connected with a battery of 60 watt. In a circuit, ये कोई सर्किट है आपका, ए बी सी डी, इसमें चार लैंप हैं, are four lamps connected with a battery of 60 watt, 60 watt की एक बैटरी से कनेक्टेड है। तो आपसे यहां पर कुछ क्वेश्चंस पूछे गए, analyse the circuit to answer the following questions. Now first question is, what kind of combination are the lamps arranged in the series or parallel you? तो किसमें कनेक्टेड हैं ये सारे के सारे bulb, what kind of combination are the lamps arranged, ये सीरीज में कनेक्टेड है या पैरेलल कनेक्टेड है, या आपसे पूछ रहे हैं। तो बच्चों यार सिंपली हमें सब कुछ यहां पर दिख रहा है कि ये सारे के सारे पैरेलल ही कनेक्टेड है। क्लियर? पहले का आंसर हो गया कि पैरेलल कनेक्टेड है। नाउ नेक्स्ट पर चलते हैं, सेकंड वाले पर। Explain with the reference to your above answer what are the advantages of these combinations of lamps. In combinations of lamp का क्या एडवांटेज होगा? तो यार बच्चों मैंने आपको बताया कि जब भी हम होम अप्लायंसेस, जो डोमेस्टिक डोमेस्टिक जो सर्किट्स बनाते हैं, होम जो अप्लायंसेस, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस होती है हमारी डोमेस्टिक वाली, वहां पर हम सारे जितने भी जो इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस होती है उसे पैरेलली कनेक्ट करते हैं। पैरेलली इसलिए कनेक्ट करते हैं क्योंकि यार अगर आपका सीरीज में अगर हम कनेक्ट कर दें और हो सकता है कि वो डैमेज हो जाए, एक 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 इलेक्ट्रिक अप्लायंस आपकी अगर डैमेज हो जाए तो आगे की सारे जो हैं वो सब बंद हो जाता है। उस उस डैमेज को ओवरकम करने के लिए हम क्या करते हैं, पैरेलली कनेक्ट कर देते हैं इन सभी को। और जब पैरेलल कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है यार कि अगर आपकी एक डिवाइस जो है वो डैमेज भी हो जाती है तो हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आगे की सारी डिवाइसेस वर्क कर रही होती है, यानी कि सभी को करंट मिल रहा होता है और सब ग्लो कर रहे होते हैं। तो ये आपका एक एडवांटेज है पैरेलली कनेक्ट करने का। क्लियर? सेकंड वाले का भी आंसर आपको मिल चुका है। Now move to the next one. Next में क्या पूछा आपसे, explain with the proper calculation which lamp glows the brighter, brightest. कौन सा आपका जो लैंप है वो ब्राइटेस्ट ग्लो होगा, कौन सा? इनमें से चार हैं आपके, थ्री, एक में थ्री एम्पियर का करंट जा रहा है, एक में फोर एम्पियर का करंट जा रहा है, एक में फाइव एम्पियर का करंट जा रहा है और एक में थ्री एम्पियर का करंट जा रहा है। So which one is brightest glow? Brightest कौन सा है इसमें से, है ना, कौन सा जो है आपका ब्राइटेस्ट ग्लो होगा? तो यार बच्चों एक चीज और बता दूं मैं आपको कि P equals to V I होता है, ये आप जानते हैं ना यार, जानते हो। तो P equals to V I अगर होता है, और यार I तो V तो हमेशा आपका कांस्टेंट होता है, वोल्टेज जो सप्लाई करते हैं हम वो वोल्टेज सप्लाई तो हमेशा सभी के लिए कांस्टेंट है, 60 तो है सभी के लिए कांस्टेंट है। बट यार अगर P डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है I के, जहां पर करंट ज्यादा वहां पर पावर ज्यादा, और जहां करंट ज्यादा वहां पावर ज्यादा, तो करंट कहां ज्यादा, करंट इसमें ज्यादा, C वाले में करंट ज्यादा है, कितना है 5 एम्पियर, बाकी सब में कितना है 4 एम्पियर या 3 एम्पियर। C वाले में आपका कितना करंट जा रहा है, फोर, फाइव एम्पियर का करंट जा रहा है, और 5 एम्पियर का अगर इसमें करंट जा रहा है तो पावर किसकी ज्यादा, 5 एम्पियर वाले की ज्यादा, और पावर जिसकी ज्यादा वही ग्लो ज्यादा होता है। जिसकी पावर ज्यादा, अरे यार जिसका पावर ज्यादा होता है उसका ओरा भी ज्यादा होता है, समझते हो ना कि ओरा किसका ज्यादा होगा, जिसमें पावर ज्यादा है। तो यार यहां पर भी क्या है, यहां पर भी पावर किसकी ज्यादा है, पावर यहां पर सी वाले की ज्यादा है, क्योंकि 5 एम्पियर का करंट इसमें फ्लो हो रहा है और 5 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, तो यार पावर ज्यादा है और यही ब्राइटेस्ट होगा। क्लियर है सी वाला। चलिए move to the next one, find out the total resistance of the circuit. Circuit का टोटल रेजिस्टेंस हमें यहां पर फाइंड आउट करना है। तो यार बच्चों यहां पर रेजिस्टेंस तो गिवन नहीं है आपको, क्लियर है, रेजिस्टेंस तो आपको यहां पर गिवन नहीं है, हमें रेजिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करना है। तो यार देखो जब इस सिक्स, 60 वोल्ट की जो बैटरी है, 60 वोल्ट की बैटरी से जो करंट फ्लो हो रहा है, जो करंट इसमें जा रहा है, एक इसमें आधा डिवाइड हो गया, इसमें आधा इसमें चला गया, आधा इसमें चला गया, आधा इसमें, मतलब कुछ स्मॉल पार्ट इसमें चला गया, स्मॉल पार्ट इसमें चला गया, स्मॉल पार्ट इसमें चला गया और स्मॉल पार्ट इसमें चला गया टोटल करंट का। तो टोटल करंट कितना हुआ, थ्री फोर फाइव, ये थ्री प्लस फोर सेवन है ना, <coughs> सेवन और फाइव कितना हो गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व और थ्री कितना हो गया फिफ्टीन। तो यार बच्चों यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि थ्री एम्पियर, थ्री प्लस फोर, सेवन हो गया, सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व प्लस थ्री कितना हो गया फिफ्टीन। फिफ्टीन एम्पियर का टोटल करंट जो है वो इस सिक्सटी वोल्ट की बैटरी से निकल रहा है, एग्जर्ट हो रहा है, बाहर निकल रहा है, है ना। तो यहाँ से आपको एक पता है यार, है ना, V equals to you all knows that that V equals to I R and what we need to find out that how much ये जो करंट है वो कितना है, करंट है आपका फिफ्टीन एम्पियर करंट है, है ना, सॉरी फिफ्टीन एम्पियर करंट है। V कितना है आपका, V आपका सिक्सटी वोल्ट है। हमें फाइंड आउट क्या करना है, फाइंड आउट करना है रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो R equals to V upon I हो जाएगा। और यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से V आपको गिवन है सिक्सटी और I आपको बच्चों ये भी गिवन है, और ये कितना हो गया यार बच्चों फिफ्टीन। दोबारा से करके देख लेते हैं, three ampere plus four ampere plus five ampere plus three ampere. So how much it is, it is fifteen ampere current flow हो रहा है बैटरी से। सो बैटरी से फिफ्टीन एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, तो भाई यार ये कट कट कर दोगे ना, हाँ फोर टाइम्स कट हो रहा है, फोर टाइम्स कट हो रहा है, तो यार यहां से रेजिस्टेंस आपका कितना निकल के आया, R equals to four ohm जो है वो टोटल रेजिस्टेंस है उस पूरे सर्किट का। समझ में आ रहा है, टोटल जो रेजिस्टेंस है वो कितना है four ohm. Now you can see that four ohm is the total resistance of this circuit. Now you can see the solution, all solution, solution, solution ampere, ये गलत लिखा हुआ है यार बच्चों, है ना, ये गलत लिखा हुआ है, ये एम्पियर नहीं है, <laughs> ये ओम है, ये कुछ भी लिख देते हैं यार, है ना, ओम है यहाँ पर। और यहाँ पर देखो ये फिफ्टीन एम्पियर है, क्लियर। चलिए भाई ये चाहे तो आप ये सारे <coughs> सॉल्यूशन देख सकते हैं, परफेक्ट उसमें लिखा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है आपका ट्वेंटी, और यहां पर क्या पूछा गया है, establish a relationship to determine the equivalent resistance R of a combination of three resistors having resistance R1, R2 and R3 connected in a series. Series में कनेक्टेड किया गया है। Calculate the equivalent resistance of the combination of three resistors two ohm, three ohm, six ohm joined in parallel. Parallelly इन्हें कनेक्टेड किया गया है। पहले बच्चों मैं ये वाला जो है अभी बाद में करता हूं, पहले ये नीचे वाला कर लेता हूं मैं। Calculate the equivalent resistance of the combination of three resistors two ohm, three ohm and six ohm joined in parallel. Parallelly connect किया गया है टू ओम, थ्री ओम और सिक्स ओम के रेजिस्टेंस को। तो ये वाला हम पहले कर लेते हैं, देन उसके बाद ये वाला जो है इसके लिए एक रिलेशनशिप निकालेंगे हम, है ना। पहले ये वाला कर लेते हैं, नीचे वाला। तो इसमें क्या है बच्चों यार, तीन रेजिस्टेंस है आपके, ये देखो एक, ये देखो दो, ये देखो थ्री, और ये है आपका टू ओम का, ये है आपका थ्री ओम का, और ये है आपका कौन सा सिक्स ओम का रेजिस्टेंस है। क्लियर, तीनों पैरेलली कनेक्टेड हैं। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहां से हमें क्या फाइंड आउट करना है, आर इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना है, तो निकाल लेंगे यार आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट। अब तो आप, अब तो आप इंटेलिजेंट हो गए हो, है ना, हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस कर लिए तो इंटेलिजेंट हो गए हो अब तो आप, है ना, तो बहुत इजीली आप यहां से फाइंड आउट कर लोगे। One upon R equivalent equals to कितना हो जाएगा, one upon two plus one upon three plus one upon six, और यहां से एलसीएम आ जाएगा कितना, सिक्स एलसीएम आ गया है आपका, तो सिक्स एलसीएम आ जाएगा। तो ये कितनी बार, three times, two times, one times, तो कितना आ गया सिक्स अपॉन सिक्स। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट कितना हो गया आपका, six volt upon six, sorry six upon six हो जाएगा। सो यहां से कितना हो जाएगा ये आपका वन, तो ये कट हुआ तो ये आ गया वन, और यहां से आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा आपका वन ओम हो गया। ये तो हुआ नीचे वाले का आंसर, ये नीचे वाले का। चलिए अब ऊपर वाले का भी आंसर निकाल लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Establish a relationship to determine the equivalent resistance R of a combination of three resistors having resistance R1, R2 and R3 connected in a series. इसका रिलेशनशिप निकालते हैं। देखो तीन रेजिस्टेंस है भैया हमारे पास, कौन सा, एक R1, एक R2 और लास्ट वन है आपका R3। R1, R2 और ये है भैया आपका R3। ये कनेक्टेड है एक बैटरी से, कर दो बैटरी से कनेक्ट कर दो, कर दो बैटरी से कनेक्ट, ठीक है। इसको मैंने बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, ठीक। अब देखो इधर, जब हम बात कर रहे होते हैं किसकी, जब हम बात कर रहे होते हैं एक ये आ, क्या कर रहे होते हैं बात, इसकी बात कर रहे होते हैं, सीरीज कनेक्शन की बात कर रहे होते हैं। तो सीरीज कनेक्शन में आपके जो वोल्टेज होता है V, वो वोल्टेज कितना होगा आपका, यहां पर इस पूरे का टोटल का V equals to I R होता है, ठीक है। यहां पर वोल्टेज ड्रॉप जो है वो अलग होगा, इस जगह वोल्टेज ड्रॉप अलग होगा और इस जगह वोल्टेज ड्रॉप अलग होगा। तो मैं V1 के लिए निकाल रहा हूं, ये तो टोटल है, ये तो टोटल का है, तो V1 के लिए निकाल रहा हूं, तो V1 के लिए कितना होगा I। करंट सभी में सेम फ्लो होता है बच्चों, ये ध्यान रखना, सीरीज कनेक्शन में करंट सभी में सेम फ्लो होता है, वोल्टेज ड्रॉप जो है वो अलग अलग होता है। तो यहां पर V1 equals to I R one हो गया, V2 equals to क्या हो जाएगा I R two हो जाएगा, और V3 equals to क्या हो जाएगा I R three हो जाएगा। क्लियर है? टोटल जो अगर सर्किट की बात कर रहे हैं इसकी पूरे की, तो V equals to I R हो गया। सिर्फ इस वाले की वोल्टेज ड्रॉप की बात कर रहे हैं तो यहां पर कितना आ जाएगा V1 equals to I R one. अगर इसकी बात कर रहे हैं तो यहां पर क्या आ जाएगा V V two equals to I R two, और अगर आर थ्री की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, V three equals to I R three आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं वोल्टेज, तो वोल्टेज तो सभी में, इन तीनों वोल्टेज को अगर ऐड करूँगा तो इसी के वोल्टेज के बराबर आने वाला है, बैटरी के वोल्टेज के बराबर ही आने वाला है ना बच्चों यार। यहाँ पर जो V1 है, ये V2 है, और जो वोल्टेज ड्रॉप, पोटेंशियल जो डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर कितना ड्रॉप हो रहा है, यहाँ पर कितना पोटेंशियल डिफरेंस ड्रॉप हो रहा है, यहाँ पर कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, वोल्टेज जो ड्रॉप हो रहा है यहाँ पर, इन तीनों के वोल्टेज को अगर ऐड करूँगा तो ये बैटरी के वोल्टेज के बराबर होगा। क्लियर है ना इतना? तो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, V equals to V one plus V two plus V three हो जाएगा बच्चों। अब यहाँ पर V कितना है आपका, I R है, V1 कितना है, I R one है, V2 कितना है, I R to है, और V3 कितना है, I R three है। यहाँ से I कॉमन ले लूँगा तो यहाँ पर हो गया I R equal to I R one plus R two plus R three हो जाएगा बच्चों। यहाँ से I से I तो कैंसिल आउट हो ही गया है, तो यहाँ पर क्या आएगा, R equals to R one plus R two plus R three. यही आपका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होगा आर इक्विवेलेंट का, अगर तीन रेजिस्टेंस आपके सीरीज में कनेक्टेड हैं R one plus R two plus R three, तो इस तरीके का मैथमेटिकल, इस तरीके का फॉर्मूला आपके बनेगा। क्लियर है? सो आई होप कि आपको ये भी समझ में आया होगा। Now you can see the solution, आपको देख सकते हो आप यहाँ पर, यहाँ पर ये देखो आप पूरा लिखा हुआ है, इसे बहुत बेहद शानदार तरीके से लिखा हुआ हुआ है, V one, V two, V three, और इस तरीके से सारे कनेक्टेड हैं <coughs> और इस तरीके से आपके यहाँ पर आर निकल कर आ गया है। जो हमने पहले वाला, उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन किया था, सेकंड क्वेश्चन का वन ओम यहाँ पर आपके आंसर है। सो आई होप कि आपको ये जितने भी सारे क्वेश्चन किए हैं बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे।